Hello friends, welcome to our channel ShivaOnlineClasses. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हमेशा की तरह, जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पर इस समय इंडिया जीके का जो है वो सीरीज चल रही है, तो आज की इस वीडियो में हम 10 क्वेश्चंस फिर से लेकर आए हैं आपके लिए, जो कि आपके डिफेंस के एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। दोस्तों सभी क्वेश्चंस अच्छे और सिलेक्टेड लेवल के लिए गए हैं, आपके एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट होगी आपसे कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शंस हैं आपके, option A Andhra Pradesh, option B Uttar Pradesh, option C Orissa and option D होगा आपका कर्नाटक। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी कर्नाटक। जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य है। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत की सर्वाधिक सीमा किस देश के साथ लगती है? ऑप्शंस हैं आपके, option A Nepal, option B चीन एंड ऑप्शन डी होगा आपका बांग्लादेश एंड ऑप्शन सी होगा, ऑप्शन डी होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है ऑप्शन सी बांग्लादेश। जी हाँ दोस्तों, भारत की जो सबसे सर्वाधिक जमीनी सीमा है ना, वो बांग्लादेश से मिलती है। क्वेश्चन नंबर थ्री, अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए उन्नीस सौ सतासी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियासी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ अट्ठासी में एंड ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचासी में। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ सतासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर, 2010 में किस बंदरगाह को भारत का तेरह प्रमुख बंदरगाह घोषित किया गया है? 2010 में किस बंदरगाह को भारत का तेरह प्रमुख बंदरगाह घोषित किया गया है? सॉरी दोस्तों, यहाँ पर ये तेरह नहीं है, यहाँ पर केवल क्वेश्चन से इतना है कि 2010 में भारत के किस बंदरगाह को भारत का प्रमुख बंदरगाह घोषित किया गया है। ऑप्शन है आपके Tuticorin, option B Mormugao, option C Port Blair and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है option C Port Blair.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number five, Bharat Myanmar friendship road Bharat के किस राज्य को म्यांमार से जोड़ती है? भारत और म्यांमार के बीच में दोस्तों एक फ्रेंडशिप रोड जो बन रही है वो भारत के किस राज्य को म्यांमार से जोड़ती है? ऑप्शन है आपके option A Manipur, option B Meghalaya, option C Nagaland and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा option A Manipur. Next question की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए डाउनलोड नहीं किया है तो वीडियो, वीडियो की पीडीएफ फाइल को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान किस स्थान पर स्थित है? भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस हैं Dehradun, option B Delhi, option C Lucknow and option D Ghaziabad. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन ए देहरादून। जी हाँ दोस्तों, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान जो है वो देहरादून में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से भारत में कौन सा स्थान केसर के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? निम्नलिखित में से भारत में कौन सा स्थान केसर के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन हैं आपके option A Assam, option B Sikkim, option C Meghalaya and option D Jammu Kashmir. तो केसर के लिए उत्पादन के लिए जो भारत का राज्य प्रसिद्ध है उसका नाम है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा option D Jammu Kashmir. Question number eight है, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? ऑप्शन है आपके option A Nagaland, option B Arunachal Pradesh, option C Assam and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है option C Assam. Question number nine है, भारत के नब्बे प्रतिशत हीरे किस शहर में प्रसंस्कृत किए जाते हैं? ऑप्शन है आपके option A Surat, option B Mumbai, option C Jaipur and option D होगा दोस्तों आपका बड़ौदा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए सूरत। तो भारत के नब्बे प्रतिशत जो हीरे हैं वो प्रसंस्कृत मतलब उनको तराशा जाता है कहाँ पर? सूरत में। ठीक है, तो क्वेश्चन दोस्तों अभी लास्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर आपके लिए डिफेंस से संबंधित, ओनली डिफेंस से संबंधित वीडियोस लेकर आता रहता हूं। जैसे कि दोस्तों डिफेंस के आपके किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए अगर आप जीके की तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए हमारा चैनल Youtube पे बेस्ट चैनल है, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पर आपके लिए डेली बारह बजे आपको एक वीडियो देते हैं और उसकी पीडीएफ फाइल भी हम आपको फ्री में अपलोड कर देते हैं, ठीक है। तो आप पीडीएफ फाइल के लिए भी डाउनलोड कर लीजिए करें और उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके उतना शेयर भी किया करें, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत के अंडमान व निकोबार द्वीप की समुद्री सीमा किसके साथ लगती है? ऑप्शन हैं आपके थाईलैंड और Indonesia, option B Thailand Sri Lanka और इंडोनेशिया, ऑप्शन सी थाईलैंड और श्रीलंका एंड इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए थाईलैंड और इंडोनेशिया। जी हाँ दोस्तों, अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है भारत का, उसकी जो सीमा है समुद्री सीमा, वो थाईलैंड और इंडोनेशिया दोनों देशों के साथ में मिलती है, ठीक है। तो ये थे दोस्तों दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे आपको एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।